हेलो बच्चो मैं दीपेंसिग आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल रादेश्टेडी हमें स्वागत करता हूँ आप सभी के धेड़ सारे प्यार के लिए आप सभी का तहे दिल से धर्नवाद क्लाश टोलत के बच्चे फर्स्ट और सेकेंड लेशन है आपका वैद्धु चेत की तीवरता जो फर्स्ट लेशन है दूसरा लेशन गौस की प्रिमे आपने कंप्लीट किया है अब लोग पढ़ इस्तिति उड़ जा क्या होती है इन सब के बारे में आप सभी क्या करेंगे समझेंगे उनसे डेरिवेशन बताया जाएंगे आपको तो देखिए बच्चो सबसे पहले जो हेडिंग है आपकी वह है वैद्धुति वीभाव क्या होता है तो वैद्धुति वीभाव की बात क और समझ जाएंगे पोटेंसिए डिफरैन्स क्या बोलते हैं इनवल्य और इनके बीच की यहीं इस बोड़ी है और यह यहां पर एक आवेस रखा है टेस्ट चार्ज जिसको बोलता है इंदी में परिच्छड आवेस यह बहुत छोटा सा होता है बिल्कुल चुलू सा समझ रहे ना बिल्कुल छोटा होता है बिल्कुल सूच मावेस होता है और यह कैसा लेंगे पॉस्टिव लेंगे अब आपको पता है कि जब इसको हम यहां पर लाएंगे यह सब बात कहां पर हो रही है वैद्व छेत्र में तो जब हम एक किसी परिच्छड आवेस को एक बिन उसे दूसरे बिन तक लाते हैं तो जो हमें एक्स्टरनल फोर्स की वर्क होता है बाय करता दोरा जो कार किया जाता है इसको डबलू एक्स्टरनल कह सकते हैं बाय कर बाय करता दोरा किया गया और इस परिच्छड आवेस के अनुपात कोई समझ रहे हैं इस परिच्छड आवेस के अनुपात कोई क्या कहते हैं वैधुत व queste कहते हैं वी-वी-वाइनस वी-ए कहते हैं यहाँ पे वी-वाइनस वी-ए क्यों लिखा कि आपको याद रखना ओए बी का मतलब हो गया इनीशियल पॉइंट प्रारम्हिक बिंदू इनीशियल पॉइंट और यह क्या हो गया फाइनल जहां पर आपको ले के जाना है समझ रहे ना जिस बिद्द से लेके आएंगे उसको हमेशा पहले लिखेंगे जहां पर लेके आएंगे उसको हमेशा बाद में लिखेंगे तो B से कहाँ पर लाए है A पर वर्क डन बाइ एक्स्टर्नल फोर्स, बाय करता द्वारा किया गया कार और अपॉंट टेस्ट चार्ट, मतलब परिच्छड आवेज़, ये क्या हो गया बेटा, वैधुत विभवानतर हो गया, वैधुत विभवानतर, अब वैधुत विभवानतर की परिभासा कैसे देंगे कि एक बिन्दूससे लुद्धु से दूसरे बिन्द में किसी परिछड़ावेश को वैदु स्थितr व्हेतर कि और तॉप किसी परिछड़ावेश को किसी परिछड़ आवेश को एक बिंदू से दूसरे बिंदू एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक लाने में किये गए कार तथा परिछड़ आवेश के अनुपात को परिछड़ आवेश के अनुपात को उन बिंदूओं के बीच वैधुत विभुवांतर कहते हैं उन बिंदूओं के बीच वैधुत विभुवांतर कहते हैं यह फीगर बना लेंगे बच्चों लिख लेंगे वैधुत विभुवांतर बराबर यह भी लिख सकते हैं डवलू अपॉन क्यू नॉट क्लियर समझ में आया तो क्या होगा किसी परिछड़ आवेश को एक बिंदू से दूसरे बिंद तक ले जाने में किये गयकार तो परिछड़ आवेश के अनुपात को इन बिंदूओं के बीच वैधुत विभुवांतर क को बात करें क्या बात करें क्या किसकी एक और परिवासा लिख सकते हैं कैसे बना सकते हैं परिवासा परिवासा अगर इसकी बनाएंगे तो आप देखेंगे क्या यहां से बात करें तो इसका जो होगा वी बी माइनस या इसको डेल्टा वी भी लिख सकते हैं तो वैधुत वहांता डेलिटा विवराबर आया किया डवलू अपॉन तैज को क्यों अगर हम क्यों को क्या करें एक कूलाम माणें कितना मानेे कूलाम मतलब यह आवेस आपका हो गया वह कितना हो गया получается सफ़ को एक मतलब क्या हो गया एक है च्छाइफ यहां पर एक रखेंगे तो द्यूल डी बराबर कितना गाइगा याँ यहां रखेंगे कितना हो जाएगा डबलू है तो समझ रहें हैं तो वैद्धु छेतर के भीतर एकांगावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंतक ले जाने में किये गए कारों को ही वैद्धु तिववांतर कहते हैं वैधुत विभाएंटर बरावर क्या होता है W upon Q not तो ये परिवासा भी नूट करना चाहिए तो ये भी लिख सकते है और ये धेना चाहिए तो ये भी दे सकते है दोनों आपकी परिवासा एकदम सही है और करेक्ट है अब दिखो इसके बात करें इसके मात्रक और वीमा की तो सबसे पहले जो वैद्धुत विभवांतर है वो कैसी रासी है एक अदिस रासी है सबसे पहली बात हो गई दूसरी बात क्या है कि जो वैद्धुत विभवांतर के अगर मात्रक की बात करें तो उपर दिख रहा है जूल नीचे दिख रहा है कूलाम कार का मातरक होता है जूल आवेस का मातरक होता है जूलाम कूलाम पार काम अत्रग जूल और इसका मौत्रग ये लिखना यह कार अत्रग यांति क्हुंजें निखना है क्या लिखना है आधिखना है क्या TW teenager मोत मौत समझे कि यह कैसी है एक अदिस राजी है इसका जोसाई पद्धतीमникомकेश पद्धती मात्रक होता है जूल प्रति कूलाम अथवाब लूट होता है भात के लिए आरुए आप बात करें इसकी वी-मा डेलटा-वी की वी-मा तो डेलटा-वी की विमा की बात करें तो डेल्टा वी की वीमा क्या होगी डेल्टा वी की वीमा जो होगी वो होगी क्या उपर डबलू की वीमा नीचे क्यों की वीमा तो उपर डबलू की वीमा मतलब कार की वीमा नीचे आवेस की वीमा ये हो जाएगा कार की वीमा करेंगे डबलू की वीमा तो डबलू की वीमा क्या होगी कार की वीमा कार की होती है ML2 T-2 आवेस की कितनी होती है 80 समझ रहे हैं फ़स्ट इयर में आप लोगों ने पढ़ा होगा ये सब वीमी विसलेसर नहीं पढ़ा है तो आप ऐसे समझ लीजिए फिर किसी धिरम बता देंगे उसमें बात जब बात करें आप तो क्या होगा ML ये दे रहा है पावर 2 ये दे रहा है T की पावर माइनस 2 अब देखिए ये T उपर जाएगा तो ये T की पावर माइनस 2 थी एक और उपर गया तो ये नीचे प्लस का उपर जाएगा का एक हो जाएगा माइनस का उपर माइनस का हो जाएगा तो माइनस के 2 और माइनस का यह कितना हो जाएगा माइनस 3 A उपर जाएगा A की पावर माइनस 1 तो यह हो गया अब डेल्टा V का मूल मातरक बताएं डेल्टा V का मूल मातरक तो मूल मातरक जब बताएंगे तो यहां से निकालेंगे म मतलब मास मास का मात्रक किलोग्राम मतलब क्या है लेंथ लंबाई लंबाई का मात्रक मीटर टी दे रहा है टाइम टाइम का मात्रक सेकेंड सेकेंड की पावर माइनस तीन और ए दे रहा है एंपियर तो एंपियर की पावर माइनस के वन यह कैसा मात मात्रक हो गया मतर्व मीटर किलोग्राम सेकंड यह किसमें सब्सक्राइब मात्रक है तो आप सभी को वैध्धुत विभानतर समझ में आ गया होगा कि अध्यूद विभानतर अपने पढ़ा पढ़ेंगे वैध्धुत विभाव अभी आपने पढ़ा था लेक्ट्रिक अब दो होता क्या है कि आपको पता था कि दो बिंडूसे कि आवेश को परिछण आवेश को दूसरे बिंदु तक वैद्धुति व्वांतर कहते हैं अब देखो बात करें अगर वैद्धुति विभाव की तो क्या हो कि अनंद पर कोई चार्ज इस्तित है कहां पर इस्तित है इंफिनाइट पर इन्फिनाइट से किसी परिछण आवेश को क्या किया गया कहा लाया गया वैद्धु छेतर के बीतर किसी बिन्दु तक वैद्धु छेतर के बीतर किसी बिन्दु तक तो लाने में जो कार किया जाएगा उस कार विवांतर किसके किसके बीच निकालना है अनंद परिस्तित किसी परिछणावेश वास्तों में वैद्धुति वह नहीं होता है वैद्धुति वह होता क्या है वास्तों में जो अस्तित में है वो क्या है वैद्धुति विवांतर तो क्या होता है कि अनंद परिस्तित किसी परिच्छनावेश को वैद्धु छेत्र के भीतर लाने में किया गया कार्येकार किसके द्वारा किया एता है परिच्छनावेश के अनुपाद को क्या कहते हैं अब यह तो कहेंगे आभी बौनतर है तो देखो इंफिनाइट पर वैद्धु वह होता है वह जीरो होता है कैसे होता है अब हम आँगे बताएंगे आपको तो यह हो गया डबलू अपॉन क्यू नॉट तो वास्तों में यह क्या है एक बिंदु पर क्या है वीव हो बिंदु ए पर वीव हो परिवास्ता सेम्व होगी उसमें क्या था दो बिंदु के बीच किसी परिच्छनावेश को एक क्या होगा अनंद परिस्तित कि अनंद पर इस्तित किसी परिच्छन आवेश को वैद्धु छेत्र के भीतर किसी बिंदु तक किसी बिंदु तक लाने में किये गए कार तथा परिच्छन आवेश के अनुपात को क्या कहते हैं उस बिंदु पर वैद्धु विभो कहलाता है विभो कहलाता है क्लियर हुआ अब वैद्धु वह को वी से डिनोट करते हैं या पॉइंट पर है तो भी ए से डिनोट कर सकते हैं देखो इसका भी मात्र क्या होता है जूल इसका मात्र क्या होता है जूलाम फिर बाद में अधिस रासी है कैसी रासी है वैद्धु वह अधिस रासी है इसका भी विमा क्या होगी जो वैद्धु वहांतर की विमा थी क्या थी लिइंग की पावर फंदी ऩी एक पावर माइनस वन जो उसका में मैत्रक था वही क्या होगा उसका मिल मात्र क्योंकि वास्तों में यह भी क्या है विमांतर है बस यह इंफिनाइट और बिंद के बीच हो गोई रहें वो क्या था दो एअर ब्रीकी बीच बीच मॉंत्र था न इgas एनीशियल फाइनल पॉ framed final हो गया और यहां पर इनीशियल इनीशियल कहा था इनीशियल से चाल हूए था प्रारंबिक बिंद्व रहा मतलब इस उनीशियल चीक है उसमें को पीछे वाले में यह क्या था यहां पर पहले क्या लिखते हैं फाइनल और यहां पर क्या लिखते हैं इनिशियल तो उसमें चेक कर लेना और करेक्शन कर लेना तो इसको नोट कर लिजी आप लोग तो वैद्ध्धुतिवहंतर और वैद्ध्धुतिवह rocket के बाद आपकी जो अगली एंड़िंग है वो कह रहा है वैद्धुच छेतर में दو बिंदों के बीच एक आवेज को ले जाने में किया गया कार तो देखो क्या होता है कि जब किसी आवेज को वैद्धो छेतर में दो बिन्दों के बीच ले जाया जाता है तो वैद्धो छेतर हेडिंग आपकी है वैद्धो छेतर में दो बिन्दों के बीच वैद्धो छेतर में दो बिंदूओं के बीच एक आवेश को ले जाने में किया गया कार एक आवेश को ले जाने में किया गया कार यह आपकी होगे एडि अब देखो इसको समझिए होता क्या है कि वैदू छेतर में दो बिंदूओं के बीच भी भुवानतर होता है वैदू छेतर में दो बिंदूओं के बीच भी भुवानतर दो बिंदूओं के बीच भी भुवानतर होता है डेल्टा वी वो बराबर होता है डबलू अपॉन क्यू यहां से अगर आप किसकी बात करें के डबलू की तो डबलू जो हो जाएगा वो किया गया कार क्या होगा डेल्टा वी इंटू क्यू या क्यू इंटू डेल्टा वी क्यू किया गया कार अब क्या है यदि ow कार के बराबर होती है तो यह में शेत्र में गति करने के लिए स्वतंत कर से हुआ में गति में गति करने के लिए स्वतंत्र है गति करने के लिए स्वतंत्र है तब तब क्या होगा कि जो कड की गतिज उड़ जा होगी कड की तब कड की गतिज उड़ जा किये गए कार के बराबर होगी बराबर होगी तो कड का यदि क्या है वेक और कड की गतिज उड़ जा होती क्या है गतिज उड़ जा बराबर किया गया कार किया गया कार गतिज उड़ जा का फार्मूला क्या होता है 1 बटे 2 Mv स्कॉयर और किया गया कार कितना है Q इंट्व डेल्टा भी यह हो गया यहां से आप निकालेंगे V स्कॉयर V square वराबर निकालेंगे तो इधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा 2Q into delta V 2Q into delta V और यह हम इधर multiply में था तो काई में आ जाएगा divide में तो यह हम आ गया divide में अब यहां से निकालेंगे आप V का मान तो V वराबर हो जाएगा under root 2Q delta V upon M यह क्या हो गया इसका कणका वेग तो इस प्रकार जो वैद्धु 6 exam में यह क्या कर सकते हैं कि इसके बाद देखिए अगली हेडिंग है एक एलेक्टरान वोल्ड है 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 एक है एलेक्टरान वोल्ड अब देखो समझो एक एलेक्टरान वोल्ड क्या होता है एक प्रकार की क्या है उड़जा है देखो समझो आपने पढ़ा है कि W बराबर अभी पढ़ा कि आगे उड़जा बराबर की इंटू डेल्टा भी है अगर ये क्यों क्या हो एक सिंद्स परावर वावा वे किसके बराब्र वह स्पाने से और इसका बिवह वान्ताव हो हो Soo हो I am so a Bis σε a guy Old Ectral V 658 वह उटेज़ा जो कि कोई एलेक्टरान कोई मतलब एक लग्ट एक लेक्टरान वोल्ट वह उट जा है जो कि कोई एक इलेक्ट्रान 1 वोल्ट व्यामतर द्वारा तोरित होने पर अजित करता है तोरित होने पर मतलब वह एक वोल्ट तोरित मतलब उसमें कितना वू mulot इतपन हो जाए विंदोगों के वीच विवांतर कितना होicz्मद समतर है ст है इस it वॉपल्ट वॉर्जा है जो कि कोई लेक्त्रान एक वॉपल्ट विवांतर द्वारा तवरित होने पर कोई इलेक्ट्रान एक वोल्ट विभवांतर द्वारा अर्जित करने पर प्राप्त करता है एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वारित होने पर अरजित करता है तो एक एलेक्टान वोल्ट वै उड़ जा है जो कि कोई लेक्टान एक वोल्ट वहांतर द्वारा अरजित होने पर त्वारित होने पर क्या गड़ता है अब देखो क्या होता है एक लेक्टान वोल्ट एक लेक्टान वोल्ट बराबर होता है देखो, इलेक्टरान का मान होता है, अभी आपको बता रहे है, W बरावर क्या होता है, Q इंटू, डेल्टा वी, Q की जगह एक इलेक्टरान रखेंगो, और एक इलेक्टरान परावेस कितना होता है, 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस के, 90, और एक वोल्ट है, तो यहापे एक वोल्ट बरावर क्या हो गया, 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 19 जूल, तो जब भी आप से कहेगा, सिकेंड फिजेक्स मों मिलेंगे, काफी कोश्चन, कि एक लेक्टरान वोल्ट को आप किसमें बतलना है, जूल में, तो एक लेक्टरान वोल्ट को जब जूल में बतलेंगे, तो क्या करेंगे, 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 19 का मल्टिप्लाई कर देंगे, और अगर एक जूल को निकालना होगा, एक जूल की बात करें, तो एक जूल बरावर ये मल्टिप्लाई में तो डिवाइड में आ जाएगा, तो एक लेक्टरान वोल्ट, तो जब जूल को इ ा個 ?19 यूल का गुड़ा करेंगे यह बात होगे किसकी एलेक्टान वोल्ट गी को अब देखो कह रहा है कि अगली ए्टिंग रे है बिंद्व आवेस के करण किसी बिंद्व पर वैद्धुत भीवब बिन्दु आवेश के कारण किसी बिन्दु पर वैद्धू दीगो बिन्दु आवेश के कारण किसी बिन्दु पर बिन्दु आवेश के किसी ऐसे माध्य में इस्तित है जिसका परावयतां के है प्लस क्यू कूला मावेश द्वारा उत्पन वैद्धू छेतर में माना एक प्लस क्यू कूला मावेश किसी ऐसे माध्य में इस्तित है जिसका परावयतां के है प्लस क्यू कूला मावेश द्वारा उत्पन वैद्धू छेतर में इस मालार मीटर की दूरी पर एक बिंदू ए है यह सब आपको वीडियो रोक रोक के लिखना आए जो हम बताते हैं ठीक है एक बिंदू क्या है एं एंग जहां हमें वैद्धू ते विवाओ ग्याद करना है एं इसके लिए हम बिंद्ध प्लस क्यू कूलाम आवेश से क्रमसा एक्स तथा ठीक है तथा एक प्लस क्यू कूलाम आवेश द्वारा उत्पन वैद्धू छेतर में बिंदू O से एक्स मीटर की दूरी पर एक बिंदू A की बिंदू A की सीध में माना एक बिंदू क्या है बी है प्लस क्यू कूलाम आवेज देखो फिर से समझिए और लिखते जाईए इसको क्या होगा कि माना एक प्लस क्यू कूलाम आवेज किसी बिंदू ओ पर किसी ऐसे माद्धम में स्तित है जिसका परावैदुतांक क्या है के प्लेस क्यू कूलाम आवेज दोरा उत्पन वैद्धु छेतर में इसमाल आर मीटर की दूरी पर एक बिंदु A है जहां हमें वैद्धुत विभोग यात करना है इसके वाद इसके लिए हम बिंदु O से समाल X मीटर की दूरी पर बिंदु A की ही सीध में एक अन बिंदु मान लेते हैं जहां माना एक धन पर इच्छड आवेश इस्तित है Q-not Q-not इस्तित है यहाँ पर अब देखो कूलाम के नियमान उसार प्लस Q दोरा Q-not पर कार करने वाला बल तो कूलाम के नियमान उसार पहले जो थियोरी बोली धी कि बिंद भी यह जाय एक धन पर इच्छड़ आवेस क्यू नॉट इस देता इसके बाद फीगर बनाएंगे फिर लिखेंगे कुलाम के नियमानुसार प्लस क्यू आवेस के कारण क्यू नॉट पर कारत वैद्धुदबल निकाल लेंगे वैद्धुदबल वैद्धुदबल एफ बराबर आपने पड़ा है क्या होता है वन अपॉन फोर पाई एफ साइलेंग जीरो के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर स्क्वाइर क्यू वन की जगए क्यू है Q2 की जगए कितना है Q0 है और अपान क्या हो गया R² R की जगए पर क्या दे रहा है दूरी X तो यह हो जाएगा X का इसको है इतने न्यूटर क्लियर अब क्या करेंगे हम मानेंगे कि प्लस Q कूलाम आवेश से बिंदू A की ओर डेल्टा X दूरी पर कितनी दूरी पर डेल्टा X दूरी पर एक अन बिंदू क्या है C है क्लियर इसके बाद लिखेंगे माना बिंदू B से बिंदू A की ओर बिंदू A की ओर डेल्टा X दूरी पर एक अन बिंदू C है एक अन बिंदू C है अता Q नॉट को B से C तक लाने में किया गया कार किया गया कार निका लेंगे तो यह था बल बल इस डियरेक्शन में काम कर रहा था हम अपोजिट डियरेक्शन को कि यह क्या कर रहा था इस पर प्रतिकरसर बल लगा रहा था तो इस बल के हम क्या कर रहा है विरुद्द कार कर रहा है ठीक है तो बाए करता क्या कर रहा है बाय करता हो दोरा यह किया गया जो कार है वो कितना होगा बाय करता हो दोरा एक्स्टर्नर वर्क किया गया कार बराबर बल इंटू विस्तापन अपोजी डारेक्शन में आ रहा है इसलिए माइनस तो यह हो गया किया गया कार इतने जूर बल की वैलू रखेंगे 1 upon 4 pi epsilon 0 के q q naught upon x square into delta x माइनस को आंगे ले आई ये ये हो गया किया गया कार ये कहां से हो गया b से c तक विभो ग्यात करना है एपर और विभो में आपको पीछे बताया है विभो क्या होता है कि अनंद पर स्थित किसी आवेश को वैद्धो 2 छेतर के भीतर किसी बिन तक लाने में किया गया कार अनंद तक कह रहा है मतलब यहां से जो पहले point की दूरी होगी उग और क्या होगी infinite होगी और इस point की दूरी क्या होगी 1 र होगी तो limit आपकी बन गई क्या infinite to èенс माल r ये आपकी होगई limit तो अनन्त से ए तक लाने में किया गया कार अता आवेस क्यू नौड को अनन्त से ए तक लाने में किया गया कार कार निकालेंगे डबलू बराबर लिमिट लेंगे लिमिट क्या होगे इंफिनाइट टू आर और बांकी ये वैलू रख देंगे तो माइनस को बाहर कर दीजिए हो जाएगा वन अपाउन फोर पाई एफसाइलेंट जीरो के क्यू क्यू नॉट अपॉन एक्स इसक्वाइर इंटू डेल्टा यक्स या डी एक्स भी लिख सकते हैं तो जिसमें D लगा हो या जिसमें डेल्टा लगा हो उसी का समा कलन करते हैं तो X के आंगे लगा हुआ है मतलब X वाले टर्म्स का समा कलन होगा ना कि अनका तो सभी को बाहर कर दीजिए तो यह हो जाएगा माइनस के इंटिगेशन इंफिनाइट 2R पहले इसको बाहर करो वन अपाउन फोर पाई एफसाइलन जीरो के क्यू क्यू नॉट लेमिट इंफिनाइट 2R इसको उपर ले जाएंगे तो X की पावर नीचे 2 ती उपर जाके माइनस 2 हो जाएगे डेल्टा X अब देखो समा कलन का फार्मूला देखो देखो X की पावर N का जो समा कलन होता है वो होता है X ही पावर N प्लस 1 और नीचे N प्लस 1 मतलब घात जितनी दी गई होगी उसमें एक जोड़ेंगे और जितना यहां लिखेंगे उतना ही नीचे लिखेंगे तो घात जितनी दी गई होगी उसमें एक जोडेंगे तो 1 अपाउन 4 पाई एफसाइलन 0 के Q Q नॉट पावर कितनी दे रहा है माइनस दो तो माइनस दो में एक जोडेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस के एक और नीचे भी उतना ही लिखते हैं क्योंकि यहाँ न प्लस वन था यहाँ भी न प्लस वन था तो यहाँ भी नीचे माइनस एक लिख देंगे लिमिट कितनी है इन्फिनाइट टू आर माइनस यह बार आएगा तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस यह पावर माइनस की नीचे आएगी प्लस की हो जाएगी इन्फिनाइट टू आर यह हो गया तो अब इतना आप नोट कर लीजिए तो फिर से एक बार समझा दें पूरा फिर उसके बाद इसको इस तरह को रख कर दें में होता क्या है कि कह Windows a पर किसी ऐसे माध्यम मिंच्त के इसका प्रावयतां करे में इस माला र Amirt की दूरी पर एक बिन्दू ए है जहां में वायद्धी माध क्या गयाद करना इसके लिए हम बिन्दू O से इसमाल X मीटर की दूरी पर बिंदू A की ही सीध में एक अन्य बिंदू B लेते हैं ठीक है जस पर एक धन पर इच्छणावेस Q0 इस्तित है इतना लिखने के बाद क्या करेंगे फीगर बना लेंगे अब क्या लिखेंगे कुलाम के नियमार उसार प्लस Q के कारण Q0 पर कार माना बिंदू B से डिल्टा X दूरी पर बिंदू A की और एक अन्य बिंदू क्याए सी ठीक है जहां को बिंदू B से कहत ठीक है सित कश कर बराबर होता है बलन तुर सब्सक्रान बल्कि वाही लु रख देंगे स्प्सक्राइब रख देंगे माइनस आंगे लिए यह क्या रिकला है कि सूच में भाग के लिए हमें क्या करना अनंद विभव निकालने के लिए आपको प्रिया पढ़ाता है वैद्दी वह गया था अनंद पर का विभव और अनंद से किसी परिछड़ा भी इसको कहा तक लाने में बिंदू तक जिस बिन तक भी वह निकालना है उस बिन तक लाने में किया गया कार तो इंफिनाइट से बिंदू ए तक लाने में किया गया कार तो इंफिनाइट लिमिट कहां से हो जाएगी इस से पहले वाले की दूरी इंफिनाइट और जहां तक लाना उसकी दूरी इस मालार यह ल लेंगे समाकलन समाकलन का आपको फार्मूला बताया इसके आदार पर होगा तो वीडियो को रोकिए और यह आफ नोट कीजिए समझे रहे है कि इसके बाद देखिए यहां तक हो गया इसके बाद क्या करेंगे डबलू एक्वल वन अपॉन फोर पाई एस साइलन जीरो के क्यों क्यों नॉट अब देखो लिमिट रखेंगे पहले रखते हैं अपन लिमिट अपन लिमिट दे रहा है और तो कहां पर रखेंगे और इस एक्स की जगह पर फिर माइनस लगा के हमें है तो माइनस वन अपन एक्स की जगह लिखेंगे लोगेज निमिट इनफिनाइट और वन अपों Cumwl क्या होता है जीरो होता है तो डबलू इकुल वन अपन फोर पाई उपर साइलन जीरो के क्योड यह हो गया किया गया कार अता निकालेंगे बिंद्यौ एपर भी बहुर बिन्दू ए पर विबो और विबो भी वरावर आपने क्या पढ़ा है W अपन क्यू नौट पर डब्लू कितना आया वन अपन फॉर पाई एपसायलन जीरो के क्यू नौट अपन आर और नीचे क्या है क्यू नॉट क्यू नॉट से क्यू नॉट कैंसिल कर देंगे तो वीक को लाएगा वन अपॉन फॉर पाई एपसाइलन जीरो के क्यू अपॉन आर इतने वोल्ट इतने वोल्ट आ गया इसके बाद क्या करेंगे अब बर्यदी माध्यम कैसा हो निर्वात यह वाई हो ऩियदी कि अब कंग लोगह जगार पर कितना रख देंगे आपर की जगह रहां पर रख देंगे मन जब की जगह पर लाएं कि लोख सुन कि आएगा टृ विधिव रावर आवावर जाएगा रपाउन फौर पाई जद्धिती वोका फार्मूला काफी इंपॉर्टेंट है इसे रिलेटेट काफी कोशन भी आपको करने को मिल जाएंगे